अब दियर स्टुडेंट गायत्री स्कूल के ओनलाइन क्लास में आप स्वागत है और आज मैं आपको आगे संकू के बारे में बताऊंगा अभी हमने घन घना बता दिया बेलन बता दिया आज संकू के कॉश्चन होगे ठीक है ना एक उधारन तुम देख लो उधारन नंबर 11 तो ये उधारन नंबर 11 है और इसका पेज है हमारे पास 279 ये कह रहा है एक संकू के टेंट के उच्चा है 14 मीटर है ये 14 मीटर है संकू के आदर का च्चेतर फल लोगता है पाई आरे स्कार ये 346.5 मीटर स्कार है और यह टेंट एक पांच मीटर चोड़ी केनवास से उना गया है केनवास की चोड़ाई यहां लेकित तो केनवास की चोड़ाई है केनवास की चोड़ाई हमारे पास है एक पॉइंट पांच मीटर है तो इसकी लंबाई पूछी है कार यह अदु कि यह दुनकालेंगी और फिर इसका बक्प्रस्ट निकालेंगी फिर बक्प्रस्ट में इस चोड़ाई से भाग लेंगे था केनवास की लंबाई आईगी ठीक है ना तो यहां से स्टाट करते हैं यहां से आर निकालना है तो आर इसक्वार एक्वस्टू 346.5 बटे पाई फिर पाई का माल लगा दो 346.5 बटे बाईस बटे साथ हो जाएगा तो यह साथ उपर पहुंच जाएगा ग्यारे से काट लो ग्यारे दूनी बाईस ग्यारे ती ती तीस ग्यारे एकन ग्यारा ग्यारे पंजे पच्वार यह गट जाएगा अब वो इसका इसका गुना कर लो साथ बंजे पैंतीस हासिल तीन और साथ तिन दास एक और साथ एक किसर एक बाईस और बटे में आएगा दो दो को आप ऐसा कर सकते हो जीरो बढ़ाओ यह पॉइंट अट जाएगा पास से काट लो इसको पांच अग बीश और पांच से इसको काटेंगे पांच अग बीश पांच अग बीश पांच इकन पांच यह कटेंगा तो भाई यह होता है 21 गुणा 21 और यह होता है दो गुण यहाया साधी दस यहाया आठ और हमारे पास यह है और और जिस निकालेंगे बराबर होता है अंडरूड ही स्कॉर्ट अर्शमारे अगि क्योंकि हमें इसका बक्क प्रस्ट निकालना थो भक प्रक्ष्ट संगू का प्रसुता पाई आरेल तो ल की जरूरत बढ़ेगी इसलिए निकाल लाए है और यह है है हमारे पास कितना 14 और आरे 10.5 तो आप यह भी लिख सकते 122 चलो बाद में कर लेंगे 21 वटे दो लेखे दो तो वही इसका देखो बर्ग करेंगी 14 तो 196 आएगा इसका बर्ग 441 और दो का बर्ग 4 फिर इसका एलसीम ले लेंगे दो लेंगे लेंगे हमे एलसीम चार आएगा चार का गुना इदर होगा 4 चिंग 24 अ यह हासिल दो चार नम चाटीस दो अड़वारटीस हासिल 3 4 37 और यह 431 तो यह आया बह्य यहां पर देखिए पांच और यह यहा बही बारा हासिक यह आया पांच और आथ चर बारा हासल 1 और यह 11 और एक बार है और बचे 125 का ब्रस्वार्भल कितना होता है देख लो तीन पीन नौ होता है और तीन बचे यह उता लिया और ती दोली 6 5 बार जाएगे सब्सक्राइब कर दो तो यह आया एन इतने मीटा अब वो हम बग्क प्रस्ट निका लेंगे और बग्क प्रस्ट में किस से भाग लगाएंगे चोड़ाई से तो के नवास की चोड़ाई यहां लिखेंगे के नवास की चोड़ाई जाय चोड़ाई जो भी तो दे रखी यह लंबाई नकाल ली करी लभाई लंबाई अ क्या चो चौड़ाई से तो वक्कप्रस्ट बटे चौड़ाई ऐसे समझे लो तो वक्कप्रस्ट होता है पाई आरेल और चौड़ाई हमारे पास ये एक पॉंट पाच तो पाई कमान 52 वते साथ और हमारे इतारी देखलो पाई कमान 22 वते साथ और हमारे पास है एक किस वते दो तो यहाँ किस वटे दो लिख लो एल हमारे पास है 35 वटे दो और यह एक पॉंट पांच यह आया और साथ पंजे 35 वार गट जाएगा और देखा पॉंट अटाएंगे तो यहां जीरो बढ़ा सकते हैं 55 वार दो साथ एक कीस साथ वार और 2 से ग्यारे वार तो यहां पर आया फिर 2 से यह पांच वार है तो यहां आया जारा साथ पांच ग्यारह साथ सत्तर और पांच का अगुना कर दो इसमें पांच सते पैंटीस अतिन अड़ीस इतने मीटर के अनवास की लंबाई की जरूरत होगी देखो कॉस्चन के आए कॉस्चन में यह कह रहा हूँ एक टेंट बना रहे हैं ठीक है टेंट की हमें उचाई दे रखिये और आधार की आधार का छेत्रबल दे रखा है तो और सैल निकालेंगी और फिर भर्क प्रेस्ट टेंट बनाती है अर्शह के आधार तो जमीन है तो यह हम ऐसके चोडाई से भाग लगाएंगे तो चेटर भरण को भान रहेएंगे चेट्रफल में में आगरा चडाई से भाग लाएंगे घुल्या स्टार्ट होगी सोले पॉंड तीन और सोले पॉंड तीन एक्सासाइज में देखिए आगी फरस्ट वाला कॉशन देखो चलो फरस्ट से ही शुरू करते हैं धी में धी में तो एक्सासाइज सोले पॉंड तीन का कॉशन नंबर फरस्ट कॉशन फरस्ट है एक संकु की उचाई 28 सेंटिमीटर है और आधार की तरिजा 21 सेंटिमीटर है ये 21 सेंटिमीटर है उसका बक्प्रस्ट संपूर्प्रस्ट आयतन ग्याद करो देखो सर्चीज पूछिए बक्प्रस्ट संपूर्प्रस्ट आयतन अब टीनों चीज ग्याद करने के लिए हमें यह देखना होता है कि बक्प्रस्ट होता है संकु का पाई यार एल तो एल नहीं हमारे पास पहले एल निकालो बक्प्रस्ट संपूर्प्रस्ट में लगता है और आयतन अगर पूछता तो आयतन तो आरो रहोता है उसमें ठीक है तो सूतर आपको याद होने चीए तो पहले इससे आप L निकालोगे तो 28 का स्कॉाइर प्लास 21 का स्कॉाइर 28 28 का दो बार गुणा कर लो भाई आठ आठ चोंशट हांसल चे आठ दुनी सोला और चे बाइस और दो से सोला हांसल एक और ये पांच और चार आठ साथ साथ सो चौरासी और 21 का चार सो एक तानीस अब हो साथ सो चौरासी और चार सो एक तानीस तो यहां देखो एक और ये पांच हो गया और चार और ये बारह हो गया हासल एक और ग्यारोग और एक बारह हो गया तो ये 1200 कितना आया 1225 आया चलो इसकी हम बरगमूल लिका लें तो तीन तीन नो होता है और कितने बच्चे तीन और ये उताल लिया तीन का डबल छे पांच बार जाएगा 35 आएगा इसका बरगमूल तो इसका बरगमूल आया वही 35 35 सेंटीमीटर यह आई हमाई L ठीकैं अब देखिए हमारे पास आर ये, हर ये, är, एल है अब हम बच्चे प्रस्ट आयतेरं निकाल सकते हैं तो यहाँ देखिए पहले बच्चे प्रस्ट निकालना है बच्च्च प्रस्ट होता है पाई आरल संकू का बच्च्च तो पाई आ रहे होता है तो पाई कमान बाइस बटे साथ आर आर हमारे पास है 21 और एल हमारे पास है 35 तो देखो इससे काट है हम साथ 21 तीन का गुणा यहां करेंगे तो 66 और 35 का गुणा तर्दो 35 में 66 से गुणा तो चैपंजे 30 हांसल तीन चैटी आठारह तीन 21 और यह भी यह होगा तो यह आएगा वही दस तेवीस दस तो इसको हम लिख सकते हैं तेवीस दस सेंटीमीटर इसका है यह इसका आया बक्क प्रेस्ट ठीक है अब इसका संपूर प्रेस्ट निकालेंगे संकू का संपूर प्रेस्ट संपूर प्रेस्ट होता है पाई आर और एल प्लस आर यह संकू का संपूर प्रेस्ट है पाई आर और एल प्लस आर तो पाई कमान 22 वटे साथ आर आरे हमारे पास 21 एले 35 और आरे 21 तो यहां देखिए साथ से एक आर्दिया तीन बार और तीन का इसका गुणा 66 और यह दोना जोड़ दो तो यह 6 और यह 56 आया ठीक है अब वो 56 का 66 से गुणा कर दो चैचिंग 36 हंतल तीन और चैपंजे 30 और तीन 33 और यह भी यह आएगा तो यह आया भई नो चत्तिस च्यानवे तो यहां लिख दो चत्तिस च्यानवे सेंटिमीटर स्क्वाई अब वो संकू का आयतन निकालना है संकू के आयतन में तो आर और एच चाहिए सूत्र होता एक वटे थीन पाई आरे स्क्वाईर एच एक वटे थीन पाई कमान बाईस वटे साथ आर आर हमारे पास है 21 तो 21 गुणा 21 और एच है हमारे पास 28 प्रकाटते हैं इसको भई तो दिको साथ एक किस से एक किस कट जाएगा तो यह आया 22 गुणा और इसका गुणा कर लो 28 का 21 से गुणा करो 16 बाच तो यह आयगा वई 58 ठीक है तो यहां लिख दो 58 और दो का गुणा कर दो 58 में तो शोला और एक सत्रह से लेक दसवरे ग्यारा और यह यहां भी यह आएगा तो यह आया 6 3 और 8 9 और यह दो एक बारे 936 तो इसको लिख दो बारे 936 सेंटिमेटर क्यों ऐसे हमें इसकी संकू की बक प्रेस्ट संपूर प्रेस्ट आयतर निकालनी ठीक है शोली तो शिम्पल शिम्पल है यह तो इसमें हमने किया है और और ह से पहले हमने निकाला रहाष से हनै तो यह वे हमें ओर मुझा बढ़ गया ओबFit कि माल लग धिया और प्रेस्ट पॉर प्रेस्ट आय प्लसौ और फिर आयतर एक Controlош fun tri संगु का आयतन इतना है उसकी उचाह यह तिर्षी उचाही बताईए देखो दूसरा कौशन देखिए कौशन नमबर दो कि सब्सक्राइटन दे रखा है संगू का आयतन होता है एक बठे 3 पाई आरे स्क्वार एच यह हमें दे रखा है बारे शक्ति बारे 32 cm Q और उंचाई दे रखिए इसकी 14 और उंचाई दे रखिए 12 बारा है 32 तो ये आइतने और उंचाई 24 है और ये कह रहा है संगु की तरियक उंचाई बताओ L पूछा है तो पहले हम इसका मान यहां लगा के R निकालेंगे फिर R और S से L निकालेंगे ठीक है और जो भी हमें जैसे आइतन दे रखा होता है तो आइतन के सूतर के आगे लिखते हैं जिससे के हमें आइडिया हो जाए कि हमें क्या क्या करना है तो ये मान यहां रखो रखने पर एच वरावाद 24 रखने पर तो ये आएगा एक वटे तीन पाई का मान 22 वटे साथ आर हमें निकालना है एच हमारे पास 24 और ये बारह सो बत्तीस जाएगा तीन से इसको काटते हैं त्यार चोवीश आठ वार अब तो कटनी रहा तो साथ का इदर गुणा कर दो इसका इसका बाग लगा दो तो आर इसकार बरावर बारह बत्तीस गुणा साथ ये साथ बज़ गुणा इधर हो जाएगा और ये 22 और आठ ये यहां लिख दो चलो कात टें इसको तो 11 से कठेंगे डिन हेज आप जार्द आठ तीन बचिश चोग वाज रहेगा फिर दो से इसको काड़ दो साथ तो यह आया वही साथ कुना साथ तो आर कमान कितना है हमारे पस साथ सेंटिमीटर अब आर बराबर साथ है और एच बराबर यह है आर और एस से कहा निकालना हमें एल क्योंकि उसने तिर्शी उचाई पूछिए तिर्यक उचाई पूछिए तो हमें मालुम होता है तिर्यक उचाई का सुत्र होता है अंडरूड एच स्कॉाइर प्लस आर इसकॉाइर यह आपको फॉर्मूला याद होने चाहिए पेटा अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आपके सामने दिक्कत आ जाएगी फिर यहाद हो आपको एक जानक कौन बताएगा इसलिए फॉर्मूला रिपीट करते रहिए तो । है 14 । यहाद होगी 24 का İ और हमारे पास साथ और यह साथ का है यसका है तो 24 । जो बार होगना करेंगे तो 576 आएगा और 77 का बार गुना करेंगे थपाट्यां उन। तो तिर्शी उचाई इसकी तिर्यक उचाई कितनी होगी 25 क्लिए रहे हैं चलो एक कॉशन और देखिए कॉशन नमर 3 पहला कॉशन था एच और आर दे रखा था हमने एल निकाला फिर बक प्रस शंपू प्रस आयतन निकाला दूसरे कॉशन में हमें आयतन दे रखा है संपू का एच दे रखा है उससे हमने आर निकाला और एच और आर से ल निकाला अब कॉशन 3 देखिए एक संकू के आधार का ब्यास दे रखा है 14 मीटर ब्यास का आधा होता है त्रिजा तो 14 बटे दो यानी 7 सेंटीमेटर इसकी त्रिजा होगी सेंटीमेटर नहीं मीटर तो मीटर लिखलो कोई बात नहीं और तिरियक उचाई इसकी कितनी है 25 मीटर तो तिरिया कुछाई हो कि यह है यह है 25 मीटर ठीक है तो यह कह रहा है संकू का संपूर्ण प्रस्टिय छेत्रफल ग्याद करो तो संकू का संपूर्ण प्रस्टिय छेत्रफल होता है भाई पाई आर और एल प्लस आर तो हमारे पास आर और एल है तो हम बगप्रस्ट शंपूर्ण प्रस्ट निकाल सकते हैं और अगर आयतन निकल बाता है तो आर हो रहे चाहिए तो यह तो आपको मालूम होगा कि कोशन पढ़ते समय लास्ट में क्या लिखा होता है वो यह कह रहा है ब्यास साथ है संकू का तिरिया कूचाई इसकी 25 है तो यह कह रहा है संकू का संपूर्ण प्रस्टिय छेत्रफल बताओ अब जो चीज पूछता है हम उसको देखते हैं कि उस चीज का सुत्र क्या है तो संकूर्ण प्रस्ट पूछा है संकू का तो वो होता पाई आर अर एल प्लस आल तो उसमें हमें पाई का मालूम है बाइस बटे साथ और आर और अल मालूम होगा तो हम संकू का भगक प्रेश्ट और सम्पूर्प्रेश्ट दोनों निकाल प्राएंगी क्योंकि हमें सूत्र माले में और आयतन के लिए और और एच्छे यह ठीक है तो आर और एल मालों में तो हम यह निकाल रहे हैं तो पाई कामान बाइस बटे साथ आर हमारे पास साथ एल है पच्चीस और आर है साथ तो यह साथ से यह साथ कर जाएगा तो यह आएगा बाइस इंटू इसका जोड़ दो तो यह आया बत्तीस अब बत्तीस और बाइस का गुना कर दो तो यह आएगा भई चार 704 तो आप लिखोगे मीटर स्क्वाइर संपूर्ण प्रष्ट दोनों की काई है न मीटर स्क्वाइर हो ठीक है तो आज के लिए इतना ही काफी है कल फिर बताएंगे धन्यवाद स्क्वाइर